नमस्कार दोस्तों, पाठशाला के ऑनलाइन चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं राजस्थान पुलिस में हमारा एक नया टॉपिक जो जुड़ा है जिसका नाम है महिला एवं महिला एवं बच्चों से संबंधित अपराध, महिला एवं बच्चों से संबंधित अपराध एवं उनसे संबंधित कानून। तो ये जो टॉपिक है दोस्तों, ये राजस्थान पुलिस में पहली बार जोड़ा गया है और इस टॉपिक में जो हमें देखना है वो हमें दो चीज़ें देखनी है। एक तो महिला संबंधी अपराध देखने हैं और दूसरे बच्चों संबंधी अपराध देखने हैं और इन अपराधों से रिलेटेड क्या कानून बने हुए हैं इनके बारे में हमें चर्चा करनी है। एक बात और, बात ये कि इस टॉपिक के आपके सिलेबस में 10 क्वेश्चंस निर्धारित किए हुए हैं और इन 10 क्वेश्चंस का वेटेज लगभग 5 मार्क्स है। तो ये बड़ी सिंपल सी चीज है कि हमें 10 क्वेश्चन तैयार करने हैं और 10 क्वेश्चन जो तैयार होंगे महिला और बच्चों से संबंधित जो अपराध है उनसे और इनसे रिलेटेड जो कानून बने हुए हैं इनसे हमें देखने हैं। राजस्थान पुलिस में पहली बार इंट्रोड्यूस करवाया गया तो हमारे सामने समस्या ये आ जाती है कि अब हमें कौन से कानून यहाँ देखने हैं, क्या के बारे में व्यवस्थाएं की हुई है, किस टाइप के सवाल बनेंगे, क्योंकि ये चीज़ पहली बार हमारे सामने मौजूद है। इस चीज़ को लेकर हम इस टॉपिक को स्टार्ट करने जा रहे हैं। पहले हम बात कर लेते हैं महिला से संबंधित क्या व्यवस्था हमारे यहाँ है और वो व्यवस्था हमें कहाँ कहाँ देखनी है। तो सबसे पहली बात है mahila apradh और उनसे संबंधित कानून। देखिए दोस्तों, ये जो चीज है mahila apradh और उनसे संबंधित कानून, ये हमें तीन रूपों में देखनी मूल रूप से है। पहला, संविधान में महिलाओं के बारे में क्या प्रावधान किए, क्या अधिकार दिए हुए हैं। दूसरा, भारतीय दंड संहिता, भारतीय दंड संहिता जिसे इंडियन पेनल कोड आईपीसी भी कहा जाता है, इसमें महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था की हुई है। और तीसरा जो हमें यहाँ देखना है वो बताया गया है आपके संसद द्वारा बनाए गए कानून, संसद द्वारा बनाए गए कानून में महिलाओं से संबंधित क्या व्यवस्था की हुई है। ठीक है, तो अगर हम बात करें, हमने अभी तक बात की कि महिला अपराध और उनसे संबंधित कानून जो हैं, उन कानूनों में हमें तीन रूप में हमें एक चीजें देखनी है। पहला, संविधान में महिलाओं के बारे में क्या व्यवस्था की हुई है। दूसरा, भारतीय दंड संहिता इंडियन पेनल कोड में महिलाओं के से रिलेटेड क्या व्यवस्थाएं की हुई है, और संसद द्वारा बनाए गए कानूनों में महिलाओं के द्वारा महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था की हुई है। हम पहली बात करने जा रहे हैं संविधान में महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था की हुई है। तो देखिए दोस्तों, संविधान में महिलाओं को कुछ अधिकार दिए हुए हैं, जिनका जिक्र अगर हम करें मौलिक अधिकारों वाले भाग में, और इसमें भी विशेषतः अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो, अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो, अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो में बताया गया कि राज्य अपने नागरिकों के साथ, अपने नागरिकों के साथ धर्म, राज्य अपने नागरिकों के साथ धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, भेदभाव नहीं करेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिंग के आधार पर अगर हम भेदभाव की बात करें तो लिंग का मतलब है महिला या पुरुष के आधार पर सरकार किसी भी नागरिक के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। ये बात बताई गई अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो में। इसके बाद में अनुच्छेद पंद्रह क्लोज तीन, पंद्रह क्लोज तीन में व्यवस्था की गई है कि राज्य महिलाओं और बच्चों के लिए, राज्य महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था कर सकता है। राज्य महिलाओं एवं बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था कर सकता है। दोस्तों यहाँ विशेष व्यवस्था से अर्थ है, विशेष व्यवस्था से यहाँ अर्थ है दोस्तों कि जैसे महिलाओं की संस्थागत डिलीवरी के लिए सरकार अलग से व्यवस्था करती है। उदाहरण फॉर एग्जांपल जैसे जननी शिशु सुरक्षा योजना चलाई हुई है, उसमें महिलाओं के लिए कुछ विशेष व्यवस्था बनाई गई। इसी तरह से दोस्तों जब हम बात करते हैं रेलवे रेलवे की बात करें या जैसे दिल्ली मेट्रो, जयपुर मेट्रो की बात करें तो मेट्रो कोच में एक कोच महिलाओं के लिए रिजर्व किया गया है। राजस्थान रोडवेज आरएसआरटीसी की जितनी भी बसें हैं इनमें महिलाओं के लिए कुछ सीटें रिजर्व रखी गई है। ठीक है, ये सब चीजें हमें बताती है कि सरकार ने महिलाओं के लिए कुछ विशेष व्यवस्था यहाँ बनाकर रखी है। इसी तरीके से बच्चों के लिए विशेष व्यवस्थाएं की हुई है, जैसे मिड डे मील योजना चला रखी है, बच्चों के पोषण के लिए सरकार आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से कार्यरत है। तो इन सब का आधार अनुच्छेद 15 क्लोज 3 को माना जा सकता है। तो हमने देखा महिला अपराध और उनसे संबंधित कानून, इसमें हमने तीन भागों में इसे बांट के देखने का प्रयास किया। पहला, संविधान में महिलाओं की क्या स्थिति है, भारतीय दंड संहिता में क्या स्थिति और संसद द्वारा बनाए गए कानूनों में इसके लिए क्या स्थिति बनाई हुई है। हमने पहला शुरू किया है संविधान में महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था की हुई है। तो इसमें हमने पहली बात देखी अनुच्छेद 15 क्लोज 2, जिसमें बताया गया है कि राज्य अपने नागरिकों के साथ पांच आधारों पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। इसमें एक आधार है दोस्त लिंग, और लिंग में लिंग का अर्थ है जेंडर। यहाँ महिला और पुरुष के आधार पर सरकार किसी भी व्यक्ति, किसी भी नागरिक के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगी। जबकि दूसरी बताई गई अनुच्छेद 15 क्लोज 3 में, इसमें बताया गया कि राज्य महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था करेगा। विशेष व्यवस्था करना मतलब इनके पुनरुत्थान के लिए, इनके विकास के लिए सरकार अलग से व्यवस्था कर सकती है। आगे हम बात करें संविधान में अनुच्छेद 16 क्लोज 2, 16 क्लोज 2 में बताया गया दोस्तों, राज्य अपने नागरिकों, राज्य अपने नागरिकों के साथ सरकारी नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में या लोक नियोजन में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग और जन्मस्थान के आधार पर राज्य लोक नियोजन में या सरकारी नौकरियों में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। यहां भी एक शब्द आता है, एक आधार आता है लिंग, यानी जेंडर के आधार पर सरकारी नौकरियों में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो इस आधार इस आधार इस आधार पर हम समानता के अधिकार में अगर देखें तो महिलाओं के लिए दो तीन व्यवस्थाएं हैं, पंद्रह क्लोज दो, पंद्रह क्लोज तीन और सोलह क्लोज दो। इसके बाद में दोस्तों अनुच्छेद तेईस जो कि शोषण के विरुद्ध अधिकार का हिस्सा है, इसमें बताया गया है मानव दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार, बलात् श्रम या बेगार, मानव दुर्व्यापार, बलाश्रम या बेगार को प्रतिबंधित किया गया है, बेगार को प्रतिबंधित किया गया है, इसे दंडनीय अपराध बनाया गया है। दोस्तों यहाँ मानव दुर्व्यापार यदि अपन बात करें तो इसमें मानवों को खरीदना और बेचना शामिल होता है, और इसमें सबसे ज्यादा अगर हम देखें तो हमेशा मानव दुर्व्यापार में महिलाओं को खरीदना और बेचना महत्वपूर्ण रूप से शामिल किया जाता है। तो इस आधार पर भी महिलाओं के लिए व्यवस्था की गई कि मानव दुर्व्यापार किसी भी परिस्थिति में नहीं किया जा सकता। तो हमने अभी तक देखा मौलिक अधिकारों के अंदर समानता का अधिकार देखा और शोषण के विरुद्ध अधिकार में हमने एक अनुच्छेद देखा जो महिलाओं से रिलेटेड व्यवस्था करता है। इसमें बताया गया है दोस्तों, सो हमने सबसे पहले बात करी थी, अगर हम बात करें तो हमने बात करी थी हमने बात करी थी संविधान में व्यवस्था पंद्रह क्लोज दो की। अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो में कहा गया कि राज्य अपने नागरिकों के साथ पांच आधारों पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा, और ये पांच आधार है धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान। पंद्रह क्लोज तीन में बताया गया कि राज्य महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था करेगा। सोलह क्लोज दो कहता है कि राज्य अपने नागरिकों के साथ सरकारी नौकरियों में या लोक नियोजन में धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग और जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। अनुच्छेद तेईस कहता है कि मानव दुर्व्यापार, आश्रम या बेगार को प्रतिबंधित किया गया है, ऐसा व्यवहार करना दंडनीय अपराध है। यहाँ मानव दुर्व्यापार के अंतर्गत महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्था बनाई गई है। इसके बाद हम आगे देखने जा रहे हैं दोस्तों, अगर मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो अनुच्छेद बत्तीस के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करवाता है। मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करवाता है और इनको लागू करवाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिटें जारी कर सकता है। पांच प्रकार की रिटें, ये पांच प्रकार की रिटें कौन कौन सी है दोस्तों? तो पहली रिट यहां पर आती है बंदी प्रत्यक्षीकरण। पहली रिट यहां पर होती है बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसे अंग्रेजी में हेबियस कॉर्पस कहा जाता है। दूसरी रिट यहां पर होती है परमादेश। परमादेश को अंग्रेजी में मैंडेमस कहा जाता है। तीसरी रिट होती है प्रतिषेध। प्रतिषेध को अंग्रेजी में प्रोहिबिशन कहा जाता है। चौथी रिट यहां पर होती है अधिकार पृच्छा, इसे अंग्रेजी में क्वो वारंटो कहा जाता है। और आखिरी पांचवी रिट यहां पर है जिसे उत्प्रेषण कहा जाता है। उत्प्रेषण रिट को अंग्रेजी में सर्टेरियोरेरी कहा जाता है, सर्टेरियोरेरी। तो दोस्तों ये पांच प्रकार की रिटें अनुच्छेद 32 के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय जारी करता है और इनके द्वारा महिलाओं के और बच्चों के अधिकारों की रक्षा सुप्रीम कोर्ट करता है, सर्वोच्च न्यायालय करता है। अनुच्छेद 226 के आधार पर, अनुच्छेद 226 के आधार पर ये पांचों रिटें उच्च न्यायालय भी जारी कर सकता है। ये पांचों रिटें उच्च न्यायालय भी क्या कर सकता है, जारी कर सकता है। और इसके द्वारा जिन जिन भी लोगों के अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, अधिकारों को क्या करवाया जाएगा, लागू करवाया जा सकता है। इस तरीके से अभी तक हमने बात करी मौलिक अधिकारों वाले पोर्शन में महिलाओं के लिए क्या-क्या व्यवस्थाएं थी और उनको लागू करवाने के उपाय क्या-क्या संविधान में बताए गए हैं। इसके बाद हम देखने जा रहे हैं कि नीति निदेशक तत्वों में महिलाओं के लिए क्या व्यवस्थाएं की हुई है और वो क्या-क्या है। तो देखो, नीति निदेशक तत्वों में अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद उनतालीस ए, उनतालीस ए में बताया गया कि राज्य महिलाओं और पुरुषों के, राज्य महिलाओं एवं पुरुषों के जीविक जीविकोपार्जन की व्यवस्था करेगा, जीविकोपार्जन की व्यवस्था करेगा तथा उनके साथ एक समान व्यवहार करेगा, एक समान व्यवहार करेगा। देखिए दोस्तों, यदि हम बात करें महिलाओं और पुरुषों के साथ एक समान व्यवहार की और उनके समान जीविकोपार्जन की व्यवस्था की, तो यहाँ महिला और पुरुष के आधार पर राज्य किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। जबकि यही अनुच्छेद उनतालीस डी में बताया गया नीति निर्देशक तत्वों में कि राज्य महिलाओं और पुरुषों को, महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन, समान कार्य के लिए समान वेतन प्रदान करवाएगा, समान कार्य के समान वेतन प्रदान करवाएगा। यानी चाहे महिला एम्प्लॉय हो या पुरुष एम्प्लॉय हो, दोनों के लिए समान वेतन की व्यवस्था की गई। यहाँ वेतन में बिल्कुल अंतर नहीं आएगा, चाहे महिला कांस्टेबल बने चाहे पुलिस कांस्टेबल बने, दोनों के लिए समान वेतन की व्यवस्था करने की बात अनुच्छेद उनतालीस डी करता है। इस बाद में बारी आती है अनुच्छेद उनतालीस ए की। उनतालीस ई में कहा गया है कि राज्य महिलाओं एवं पुरुषों को, राज्य महिलाओं एवं पुरुषों को ऐसा कार्य करने के लिए, ऐसा कार्य करने के लिए मजबूर नहीं करेगा जिसमें उनके जीवन को खतरा हो, जिसमें उनके जीवन को खतरा हो। ये बात बताई गई है अनुच्छेद उनतालीस ई में। उनतालीस ई में कहा गया कि राज्य महिलाओं और पुरुषों के लिए, महिलाओं और पुरुषों को ऐसा कोई कार्य करने के लिए मजबूर नहीं करेगा जिसमें उनके जीवन को खतरा। तो ये तीन व्यवस्थाएं नीति निर्देशक तत्वों में की हुई है दोस्तों, जिसमें महिला, जिसमें राज्य की जिम्मेदारी तय की गई है, राज्य का उत्तरदायित्व निर्धारित किया गया है कि वो महिलाओं के पक्ष में काम करे। इस पहली बात बताई गई अनुच्छेद उनतालीस ए में।
उनतालीस ए में बताया गया है कि राज्य महिलाओं और पुरुषों की जीविकोपार्जन की व्यवस्था करेगा तथा उनके साथ एक समान व्यवहार करेगा। अनुच्छेद उनतालीस डी में बताया गया राज्य महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन प्रदान करवाएगा। अनुच्छेद उनतालीस ई में बताया गया राज्य महिलाओं और पुरुषों को ऐसा कोई कार्य करने के लिए मजबूर नहीं करेगा जिसमें उनके जीवन को खतरा हो। इस तरीके से हमारे संविधान में नीति निर्देशक तत्वों में महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्थाएं बनाई हुई है। इसके बाद अगर हम और संविधान में आगे बढ़ें तो संविधान में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी में पंचायती राज संस्थाओं में, पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। दोस्तों ये आरक्षण जब उन्नीस सौ तिरानवे में जब पंचायती राज अधिनियम के लिए लागू हुआ था अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी, उस समय यह आरक्षण महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत दिया गया था और इस आरक्षण को दो हज़ार नौ में बढ़ाकर पचास प्रतिशत कर दिया गया है। तो वर्तमान में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं का आरक्षण जो है उसे अब पचास प्रतिशत कर दिया गया। इसी के साथ एक और अनुच्छेद है नगरीय निकायों का, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस टी। दो सौ तिरालीस टी में नगरीय निकायों में आरक्षण की व्यवस्था है और नगरीय निकायों में महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। नगरीय निकायों में महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया। तो दोस्तों अभी तक हमने जो बात करी, हमने देखा कि पंचायती राज संस्थाओं में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी में महिलाओं को क्या दिया गया है, आरक्षण दिया गया। यह आरक्षण उन्नीस सौ तिरानवे में जब पंचायती राज अधिनियम लागू, जब आपके तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ तभी आरक्षण तैंतीस प्रतिशत था। इसे दो हज़ार नौ में बढ़ाकर पचास प्रतिशत कर दिया गया है। इसके बाद दो सौ तिरालीस टी जो नगरीय निकायों में आरक्षण की व्यवस्था की गई है, इसमें बताया गया है कि नगरीय निकायों में महिलाओं को जो है तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है और ये आज भी कितना बना हुआ है, तैंतीस प्रतिशत बना हुआ है। तो अभी तक दोस्तों हमने जितनी बात करी मैं उसको शॉर्ट में एक बार फिर से बताने जा रहा हूं आप लोगों को। हमने देखा महिलाओं से संबंधित जो भी प्रावधान हमारे संविधान में, कानून जो है हमारे पास है संविधान में, या जो भी अधिकार उनके दिए हुए हैं, इन अधिकारों में हमने देखा है सबसे पहली बात अनुच्छेद पंद्रह क्लोज दो, पंद्रह क्लोज दो कहता है कि राज्य अपने नागरिकों के साथ पांच आधारों पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। इसमें पहला बात बताई गई धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान। दूसरी बात बताई गई अनुच्छेद 15 क्लोज 3 में राज्य महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था बना सकता है। तीसरी बात बताई गई अनुच्छेद 16 क्लोज 2 में राज्य सरकारी नौकरियों में या लोक नियोजन में अपने नागरिकों के साथ धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। ये तो बात थी दोस्तों समानता के अधिकार की। इसके बाद हमने दूसरा देखा है शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसमें अनुच्छेद 23 बताता है कि राज्य की मानव दुर्व्यापार, बलाश्रम और बेगार जैसी व्यवस्था को पूर्णतः प्रतिबंधित किया गया, ऐसा करना दंडनीय अपराध बनाया गया। इसके बाद हमने अनुच्छेद 32 की बात करी, जिसमें जितने भी मौलिक अधिकारों में महिलाओं के लिए व्यवस्था थी इनको लागू करवाने की व्यवस्था और ये अधिकार सुप्रीम कोर्ट को दिया गया, सर्वोच्च न्यायालय को दिया गया। सर्वोच्च न्यायालय इन्हें लागू करवाने के लिए पांच प्रकार की रिटें जारी कर सकता है। और ये पांच प्रकार की जो रिटें हैं दोस्तों, इनमें पहली है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार पृच्छा और उत्प्रेषण। ये पांचों रिटें अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय भी जारी कर सकता है। इसके बाद हमने बात करी है नीति निदेशक तत्वों की, और नीति निदेशक तत्वों में दोस्तों अनुच्छेद उनतालीस ए हमने देखा, जिसमें बताया गया कि राज्य महिलाओं और पुरुषों को जीविको जीविकोपार्जन के समान अवसर प्रदान करवाएगा तथा दोनों के साथ समान व्यवहार करेगा। अनुच्छेद उनतालीस डी में बताया गया कि राज्य महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन प्रदान करवाएगा। अनुच्छेद उनतालीस ई बताया गया राज्य महिलाओं और पुरुषों को ऐसी परिस्थितियों में कार्य नहीं करवाएगा जिसमें उनके जीवन को खतरा हो। इसके बाद हमने बात करी दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी की, जिसमें बताया गया कि पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 33% आरक्षण दिया गया था, जिसे अब बढ़ाकर 2009 में 50% कर दिया गया। दो सौ तिरालीस टी नगरीय निकायों में महिलाओं को 33% आरक्षण दिया गया। यहां तक हम बात करिए। इसके बाद दोस्तों एक बात और हमारे संविधान की बची रह जाती है, वो बात है आपके अनुच्छेद इक्यावन क की। अनुच्छेद इक्यावन क में मौलिक कर्तव्य बताए गए और नागरिकों के कर्तव्य बताए। इसमें पांचवां जो कर्तव्य है वो महिलाओं से संबंधित है। इस पांचवें कर्तव्य में कहा गया कि प्रत्येक नागरिक का दायित्व होगा कि वो ऐसी प्रथाओं का त्याग करेगा, ऐसी प्रथाओं का त्याग करेगा जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करना है जो स्त्रियों के सम्मान के क्या हो, विरुद्ध हो। ऐसी प्रथाओं को त्याग करने की बात हमारा मौलिक कर्तव्य जो है पांचवें नंबर का कर्तव्य उसमें बताई गई। तो दोस्तों अभी तक हमने संविधान में महिलाओं के लिए क्या-क्या व्यवस्था है इस बारे में हमने चर्चा की है। अब हम दूसरी जो बात थी जिसमें हमें चर्चा करनी है भारतीय दंड संहिता या इंडियन पेनल कोड, हम इसकी बात करते हैं दोस्तों। भारतीय दंड संहिता, या इसे आईपीसी इंडियन पेनल कोड भी कहा जाता है। दोस्तों आईपीसी 1860 में बनी। आईपीसी के अंदर आईपीसी या इंडियन पेनल कोड या भारतीय दंड संहिता आखिर कहा किसे जाता है? तो देखिए दोस्तों, जब कोई व्यक्ति जब कोई व्यक्ति अपराध करे, जब कोई व्यक्ति क्या करे, अपराध करे, उस अपराध का दंड, अपराध का दंड जिस संहिता में बताया गया उस संहिता को भारतीय दंड संहिता या आईपीसी कहा जाता है। आईपीसी का निर्माण करने का श्रेय भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग को जाता है। भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग के द्वारा या इनके प्रयासों से भारतीय दंड संहिता का निर्माण 1860 में किया गया था। ये भारतीय दंड संहिता या आईपीसी भारतीय सेना पर लागू नहीं होती। आईपीसी भारतीय सेना पर लागू नहीं होती है दोस्तों। तो हमने बात करी है दूसरी, हमने दूसरा पक्ष शुरू किया महिलाओं के अपराध में भारतीय दंड संहिता में महिलाओं के लिए क्या बताया गया। भारतीय दंड संहिता या इंडियन पेनल कोड कब बना? 1860 में बना। किसे कहा जाता है इंडियन पेनल कोड? तो जब कोई व्यक्ति कोई अपराध कर, उस अपराध का दंड जिस संहिता में बताया गया है उस संहिता को भारतीय दंड संहिता या आईपीसी या इंडियन पेनल कोड कहा जाता है। इंडियन पेनल कोड या भारतीय दंड संहिता के निर्माण का श्रेय भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग को जाता है। इन्होंने 1860 में इसका निर्माण किया। आईपीसी जो है भारतीय सेना पर लागू नहीं होती है। दोस्तों हम आगे बात करते हैं इंडियन पेनल कोड में महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था की हुई है। तो देखिए दोस्तों, इंडियन पेनल कोड में महिलाओं के जो लिए प्रावधान है उनकी हम बात करने जा रहे हैं। आईपीसी में महिलाओं के लिए प्रावधान, इंडियन पेनल कोड या आईपीसी में महिलाओं के लिए प्रावधान। दोस्तों इसमें पहला प्रावधान है धारा 304 ख, धारा 304 ख। धारा 304 ख की बात करें दोस्तों तो धारा 304 ख में दहेज मृत्यु के बारे में बताया गया है। दहेज मृत्यु, दहेज मृत्यु। दहेज मृत्यु क्या है दोस्तों, उसकी परिभाषा बताई गई है धारा 304 का इंडियन पेनल कोड में। इसमें बताया गया कि विवाह के सात वर्ष के अंदर अंदर, विवाह के सात वर्ष के अंदर अंदर यदि कोई महिला, विवाह के सात वर्ष के अंदर अंदर यदि कोई महिला, यदि किसी महिला को जलाकर, पहली बात, यदि किसी महिला को जलाकर शारीरिक क्षति पहुंचाकर, शारीरिक क्षति पहुंचाकर या शारीरिक क्षति पहुंचाने के बाद यातना देकर, यातना देकर प्रताड़ित किया जाए, प्रताड़ित किया जाए जिससे उस महिला की मृत्यु हो जाए, जिससे उस महिला की मृत्यु हो जाए, तो इसको दहेज मृत्यु कहा जाता है। बात को दहेज मृत्यु कहा जाता है। और दोस्तों दहेज मृत्यु की अगर हम बात करें तो दहेज मृत्यु के लिए धारा 304 ख में दंड की व्यवस्था की गई, इसे दंडनीय अपराध माना गया है। और इसके लिए न्यूनतम, अगर हम दहेज मृत्यु के लिए दंड की बात करें तो इसके लिए न्यूनतम सात वर्ष की सजा और अधिकतम आजीवन कारावास तक की सजा इसमें हो सकती है। तो हमने देखा दोस्तों, महिलाओं के लिए आईपीसी के अंदर हमने पहली बात करी है धारा 304 ख, जिसे दहेज मृत्यु कहा गया है। दहेज मृत्यु का अर्थ हमने देखा कि विवाह के सात वर्ष के अंदर अंदर किसी महिला को जलाकर, शारीरिक क्षति पहुंचाकर, यातना देकर प्रताड़ित किया जाए जिससे उस महिला की मृत्यु हो जाए, तो इसे दहेज मृत्यु कहा जाएगा। दहेज मृत्यु के लिए दंड की व्यवस्था आईपीसी में हुई है धारा 304 ख में। इसमें बताया गया कि इसमें न्यूनतम सात वर्ष का कारावास और अधिकतम आजीवन कारावास तक की सजा इसमें हो सकती है। दोस्तों यहीं पर संसद ने जो कुछ अधिनियम बनाए हुए हैं उनका जिक्र करना अनिवार्य है, क्योंकि इसी में देखिए एक अधिनियम है दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961। इस दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 को धारा 304 ख के साथ अगर हम जोड़कर देखें तो हम अच्छे से इसको समझ पाएंगे। हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों दहेज दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961। दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 की धारा 3। दोस्तों अब याद रखना, ये धारा 3 इंडियन पेनल कोड की धारा नहीं है, बल्कि ये दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 की धारा 3 है। इसमें दहेज के दहेज के लेन देन को, इसमें दहेज के लेन देन को, दहेज के लेन देन को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। दंडनीय अपराध घोषित किया गया, यानी कि कोई भी व्यक्ति दहेज ना तो लेगा ना ही देगा। इसमें सजा की व्यवस्था की गई है और यदि कोई व्यक्ति इस अधिनियम का, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 का उल्लंघन करता है तो उसके लिए यहाँ पर 5 वर्ष की सजा, सजा की बात करें तो यहाँ कितनी बताई गई है दोस्तों सजा, 5 वर्ष की सजा निर्धारित की गई है, प्लस 15,000 रुपए जुर्माना। जुर्माना यहाँ पर, आर्थिक दंड यहाँ पर 15,000 रुपए का है या दहेज की राशि के बराबर जो भी अधिक हो, जो भी अधिक हो, दहेज की राशि के बराबर जो भी अधिक हो तक यहाँ दंड की व्यवस्था की गई है, जो आर्थिक दंड की व्यवस्था की गई। तो दोस्तों हमने देखा दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 जो है इसमें बताया गया धारा 3 में कि दहेज के लेन देन को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। इसके लिए 5 वर्ष की सजा की व्यवस्था की गई तथा जुर्माना यहाँ 15,000 बताया गया और ये कहा गया कि यदि दहेज की राशि 15,000 रुपए से ज्यादा है तो फिर जुर्माना दहेज की राशि के बराबर होगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम बात करने जा रहे हैं, एक नियम बना था दहेज प्रतिषेध नियम 1985, एक नियम बना था दोस्तों दहेज प्रतिषेध नियम 1985, दहेज प्रतिषेध नियम 1985। इसके अंतर्गत वर वधु को जितने भी उपहार दिए जाते हैं, जो नवविवाहित दंपत्ति होते हैं हमारे देश में, नवविवाहित दंपतियों के लिए उपहार की व्यवस्था होती है दोस्तों, बहुत सारे गिफ्ट उनको दिए जाते हैं। नवविवाहित या वर वधु को दिए जाने वाले उपहारों की, वर वधु को दिए जाने वाले उपहारों की सूची बनाना अनिवार्य होता है। वर वधु को दिए जाने वाले उपहारों की सूची बनाकर रखना अनिवार्य बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, तो हमने इंडियन पेनल कोड के अंतर्गत बात करी है महिलाओं के संबंधित अपराध, और इसमें हमने एक धारा अभी तक पढ़ी है, धारा 304 ख। 304 ख में बताया गया है दहेज मृत्यु में। दहेज मृत्यु को एक बार वापस आप लोगों को रिवाइज करा रहा हूं दोस्तों। देखिए, दहेज मृत्यु में बताया गया कि विवाह के सात वर्ष के अंदर अंदर किसी महिला को जलाकर, शारीरिक क्षति पहुंचाकर, यातना देकर प्रताड़ित किया जाए जिससे उस महिला की मृत्यु हो जाए, तो इसे दहेज मृत्यु कहा जाएगा। दहेज मृत्यु के लिए दंड की व्यवस्था की गई है दोस्तों, इसके लिए सात वर्ष के दंड की व्यवस्था की गई है तथा ये सात वर्ष का दंड अधिकतम आजीवन कारावास तक हो सकता है। ठीक है, इसके बाद हमने बात करी दोस्तों, एक कानून बनाया संसद ने, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। इस दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा तीन जो है वो कहती है कि दहेज के लेन देन को दंडनीय अपराध माना जाएगा। इसके लिए पांच वर्ष की सजा हो सकती है और इसके माध्यम से जो भी व्यक्ति इस कानून का उल्लंघन करेगा यानी दहेज का लेन देन करेगा उसके लिए पांच वर्ष की सजा और पंद्रह हजार रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। दोस्तों यहाँ ये जुर्माना पांच पंद्रह हजार से बढ़कर जितनी मात्रा में आप दहेज लेंगे या देंगे उसके बराबर तक हो सकता है। दहेज प्रतिषेध नियम उन्नीस सौ पिचासी में कहा गया कि वर वधु को दिए जाने वाले सभी उपहारों की सूची बनाकर रखना अनिवार्य होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं दोस्तों, हमने बात करी है तीन सौ चार ख दहेज मृत्यु। इसके बाद हम आगे बात करने जा रहे हैं धारा तीन सौ छह। धारा तीन सौ छह में आत्महत्या का प्रयास अपराध माना गया है। आईपीसी की धारा तीन सौ छह। दोस्तों धारा तीन सौ छह में आत्महत्या का प्रयास, आत्महत्या का प्रयास अपराध माना गया, यानी कोई भी व्यक्ति चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, अगर वो आत्महत्या का प्रयास करते हैं तो उनके लिए इसको अपराध घोषित किया गया है और इसके लिए सात वर्ष तक की सजा का प्रावधान किया गया है। यानी अगर आप आत्महत्या का प्रयास करते हैं तो इसके लिए सात वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया। देखिए दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूं, यहाँ मैं अनुच्छेद इक्कीस को कोट करूंगा। अनुच्छेद इक्कीस की अगर हम बात करें भारतीय संविधान के, तो अनुच्छेद इक्कीस हमें जीवन जीने का अधिकार देता है। अनुच्छेद इक्कीस हमें जीवन जीने का अधिकार देता है। यहाँ सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया था दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि अनुच्छेद 21 केवल जीवन जीने का अधिकार देता है, अनुच्छेद 21 हमें मरने का अधिकार नहीं देता। अनुच्छेद 21 हमें मरने का अधिकार नहीं देता। अर्थात अगर हम इस बात को गौर करें तो हम हमारे संविधान में प्राप्त अधिकार के अनुसार केवल अपना जीवन जी सकते हैं, हमें मरने का अधिकार नहीं है। और देखिए दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति आत्महत्या कर रहा है तो वो क्या करने जा रहा है, मरने की बात कर रहा है, और मरने का अधिकार तो हमें मौलिक अधिकार है ही नहीं, हमारा अधिकार है ही नहीं। इस आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि कोई व्यक्ति आत्महत्या नहीं करेगा और 306 को वैलिड घोषित किया। परंतु दोस्तों देखिए, बहुत बार ऐसी समस्याएं आई है, इसको लेकर वाद विवाद हुए हैं, इसको लेकर लगातार केस चलते हैं। आपने अरुणा शानबाग के केस के बारे में सुना होगा, जो कि मुंबई की एक नर्स थी, एक हॉस्पिटल में काम करती थी। ये महिला 35 साल से कोमा में थी, वेंटिलेटर के सहारे जिंदा थी, पर इस महिला को, इस महिला की तरफ से बहुत बार ये अब मांग की, मांग की गई कि भाई ये अब जिंदा नहीं रह सकती, इसको इसके परिजनों ने इसकी तरफ से इच्छा मृत्यु की डिमांड की, पर हर बार सुप्रीम कोर्ट ने इसे डिनाई किया। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में निष्क्रिय इच्छा मृत्यु का अधिकार दिया। निष्क्रिय इच्छा मृत्यु यानी पैसिव यूथेनेशिया का अधिकार दिया, यानी कोई स्वस्थ व्यक्ति इच्छा मृत्यु की डिमांड नहीं कर सकता, केवल वो व्यक्ति इच्छा मृत्यु की डिमांड कर सकता है जो वेंटिलेटर के सहारे जिंदा है, जीवन रक्षक सामग्रियों के सहारे जिंदा है और उनके बिना वो जिंदा नहीं रह सकता। ऐसा व्यक्ति इच्छा मृत्यु की डिमांड कर सकता है। स्वस्थ व्यक्ति हमारे इच्छा मृत्यु की डिमांड नहीं कर सकता। इसी के लिए इंडियन पेनल कोड में भी व्यवस्था की गई है धारा 306 में कि आत्महत्या का प्रयास अपराध है, इसके लिए 7 साल की सजा हो सकती है। इसका सीधा संबंध अनुच्छेद 21 से है। अनुच्छेद 21 में जीवन जीने का अधिकार बताया गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अनुच्छेद 21 केवल जीवन जीने का अधिकार देता है, अनुच्छेद 21 हमें मरने का अधिकार नहीं देता। इस आधार पर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने हमें केवल निष्क्रिय इच्छा मृत्यु दी है, सक्रिय इच्छा मृत्यु नहीं दी है। हम आगे बात करने जा रहे हैं दोस्तों, धारा 312, आईपीसी की धारा 312, 312 के अंदर दोस्तों बताया गया है कि गर्भपात करवाना दंडनीय अपराध है। गर्भपात करवाना दंडनीय अपराध है और गर्भपात करवाने वाली कारित करवाने के कार्य के लिए सात वर्ष तक की सजा की व्यवस्था है। गर्भपात करवाने के लिए सात वर्ष तक की सजा की क्या है, व्यवस्था की गई है। यानी अगर कोई महिला गर्भपात करवाती है तो उसे सात वर्ष तक की सजा हो सकती है। परंतु दोस्तों यहाँ एक बात याद रखनी है, सात वर्ष की सजा के साथ साथ जुर्माना भी यहाँ पर है। एक बात हमें यहाँ याद रखनी है जो कि महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, यदि देखिए महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि गर्भपात स्त्री के जीवन को बचाने के लिए किया जा रहा है तो इसके लिए कोई सजा नहीं होगी। यदि गर्भपात स्त्री के जीवन को बचाने के लिए, स्त्री के जीवन को बचाने के लिए किया जा रहा है तो इसके लिए कोई सजा नहीं होगी, इसके लिए कोई सजा नहीं होगी। यानी स्त्री के जीवन को बचाने के लिए गर्भपात करवाया जा सकता है, ये बात बताता धारा तीन सौ बारह। पर अगर सामान्य परिस्थितियों में कोई महिला गर्भपात करवाती है तो ये दंडनीय अपराध है और इसके लिए सजा सात वर्ष और जुर्माने की व्यवस्था की गई है। हम आगे बात करने जा रहे हैं दोस्तों, यदि या आपके धारा है तीन सौ तेरह, यदि स्त्री की सहमति के बिना गर्भपात करवाया जा रहा है, धारा तीन सौ तेरह, धारा तीन सौ तेरह में बताया गया कि यदि स्त्री की सहमति के बिना, यदि स्त्री की सहमति के बिना गर्भपात करवाया जाए, उसके परिजन गर्भपात करवाते हैं तो इसे भी दंडनीय अपराध माना गया है, इसे भी दंडनीय अपराध माना गया है और इसके लिए दस वर्ष की सजा और जुर्माने की व्यवस्था की गई है। दस वर्ष की सजा प्लस जुर्माने की व्यवस्था यहाँ पर की गई है। तो दोस्तों हमने बात करी है धारा तीन सौ बारह में तो गर्भपात करवाना दंडनीय अपराध है, इसके लिए तीन वर्ष की सजा और जुर्माना है। पर यहाँ ये कहा गया कि यदि गर्भपात इसके जीवन को बचाने के लिए किया जा रहा है तो इसके लिए कोई सजा नहीं होगी। दूसरी बात हमने करी अनुच्छेद धारा 313। धारा 313 कहती है कि स्त्री की सहमति के बिना गर्भपात करवाना दंडनीय अपराध होगा और इसके लिए 10 वर्ष की सजा और जुर्माने की व्यवस्था की गई है। इसके बाद गर्भपात से रिलेटेड आखिरी धारा है धारा 314। धारा 314। देखिए दोस्तों, यदि हम धारा 314 की बात करें तो धारा 314 कहती है कि गर्भपात के दौरान स्त्री की मृत्यु हो जाए, गर्भपात के दौरान स्त्री की मृत्यु हो जाए तो इसके लिए 10 वर्ष की सजा है, 10 वर्ष की सजा प्लस जुर्माना। पर यही 314 में एक बात और बताई गई है दोस्तों, कहा गया है कि यदि गर्भपात स्त्री की अनुमति के बिना किया गया था और अनुमति के बिना किया गया और स्त्री की मृत्यु हो जाए तो ऐसी कंडीशन में इसके लिए आजीवन कारावास की सजा प्लस जुर्माने की व्यवस्था की गई है। तो दोस्तों हमने देखा गर्भपात से रिलेटेड हमने तीन धाराएं देखी आईपीसी की। पहली धारा की बात हमने की है दोस्तों, मैं रिवाइज करवाता हूं आप लोगों को। पहली धारा में देखिए धारा 312, 312 कहती है कि गर्भपात करवाना दंडनीय अपराध है और इसके लिए 7 वर्ष तक की सजा प्लस जुर्माने की व्यवस्था की गई है। परंतु यदि गर्भपात स्त्री के जीवन को बचाने के लिए किया जा रहा है तो इसके लिए कोई सजा नहीं होगी। दूसरी बात हमने देखी है दोस्तों, धारा 313, यदि स्त्री की सहमति के बिना गर्भपात करवाया जाता है तो यह दंडनीय अपराध है, इसके लिए 10 वर्ष की सजा प्लस जुर्माने की व्यवस्था की गई है। धारा 314 में कहा गया कि गर्भपात के दौरान यदि स्त्री की मृत्यु हो जाए तो 10 वर्ष की सजा प्लस जुर्माने की व्यवस्था है, परंतु यही गर्भपात स्त्री की अनुमति के बिना करवाया गया और उसकी मृत्यु हो गई तो आजीवन कारावास की सजा प्लस यहाँ पर जुर्माने की व्यवस्था की गई है। हम आगे बात करने जा रहे हैं दोस्तों, इसी से रिलेटेड एक कानून जो संसद ने बनाया हम उसकी भी बात कर लेंगे। उससे पहले एक केस आया था जो था, इस केस का नाम था दोस्तों मीरा संतोष पाल बनाम भारत संघवाद। एक केस आया था मीरा संतोष पाल बनाम भारत संघवाद।
मीरा संतोष पाल बनाम भारत संघवाद, ये केस आया था दोस्तों 2017 में। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि स्त्री के जीवन को बचाने के लिए गर्भपात किया जा सक, करवाया जा सकता है। स्त्री के, सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि स्त्री के जीवन को बचाने के लिए गर्भपात करवाया जा सकता है। स्त्री के जीवन को बचाने के लिए दोस्तों गर्भपात करवाया जा सकता है, ये अपराध नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये तो हमने बात करी है धारा 312, 313 और 314, इन तीनों का संबंध गर्भपात से है। बंद कर दिया था क्या आपने?
नहीं नहीं, अरे बंद नहीं, चल रही है, चल रही है, चल रही है, चलो।
आपने तो कराया बंद, रोक लो उसको यहीं। तो हम बात कर रहे थे दोस्तों मीरा संतोष पाल वर्सेस भारत संघवाद 2017, सर्वोच्च न्यायालय ने स्त्री के जीवन को बचाने के लिए गर्भपात को वैलिड घोषित किया था। पर अब यहाँ पर एक चीज और देखनी हमें बाकी है, और वो थी जो कि आईपीसी से अलग है, ये अलग से कानून बना हुआ है, गर्भ चिकित्सकीय समाधान समापन अधिनियम 1971। गर्भ चिकित्सकीय समापन अधिनियम 1971। इस अधिनियम में ये व्यवस्था की हुई है कि रजिस्ट्रीकृत चिकित्सा व्यवसायी, रजिस्ट्रीकृत चिकित्सा व्यवसायी गर्भपात कर सकते हैं, परंतु दोस्तों गर्भ 12 सप्ताह से अधिक का नहीं होना चाहिए। पहली कंडीशन की गर्भ किसी भी स्थिति में 12 सप्ताह से अधिक का नहीं होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन दोस्तों, बच्चा शारीरिक या मानसिक रूप से विक्षिप्त हो। बच्चा जो गर्भ में है वो शारीरिक या मानसिक रूप से विक्षिप्त है, तो ऐसी कंडीशन में गर्भपात करवाया जा सकता है। ये बताया गया गर्भ चिकित्सकीय समापन अधिनियम 1971 में। तो दोस्तों हमने बात करी है गर्भ चिकित्सकीय समापन अधिनियम 1971 जो है ये आईपीसी से अलग है। इसमें बताया गया कि रजिस्ट्रीकृत चिकित्सा व्यवसायी गर्भपात कर सकते हैं, परंतु गर्भपात तभी किया जाएगा जब गर्भ 12 सप्ताह से अधिक का नहीं होना चाहिए, बच्चा शारीरिक या मानसिक रूप से विक्षिप्त हो तभी गर्भपात हो सकता है, अन्यथा गर्भपात नहीं करवाया जा सकता है। दोस्तों ये बात हमारी हमने देखी है। आज के लिए।